हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के हमारे इस वीडियो में हम बहते हुए जल यानी नदी के कार्य और उससे उत्पन्न स्थलाकृति के टॉपिक को डिस्कस करेंगे, यानी the work of running water and resultant topography को डिस्कस करेंगे। आज के हमारे इस वीडियो में हम नदी के अपरदन के रूपों और अपरदन से उत्पन्न जो स्थलाकृति है उसको डिस्कस करेंगे और हमारा जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें नदी, नदियों की जो निक्षेपात्मक डिपोजिशनल जो एक्टिविटीज़ हैं, निक्षेपात्मक जो कार्य हैं, डिपोजिट, उनसे क्या-क्या लैंडफॉर्म्स बनते हैं नदी के द्वारा डिपोजिशन किए गए अवसादों से, उनके बारे में जानेंगे। तो चलिए आज हम जानते हैं नदियों के अपरदन के रूप को और उससे उत्पन्न जो स्थलाकृतियाँ हैं, टोपोग्राफी है, उसके बारे में। देखिए, नदियों द्वारा अपरदन का कार्य मुख्य रूप से दो तरह से होता है, यानी एक तो होता है रासायनिक अपरदन और दूसरा होता है यांत्रिक अपरदन। ये जो रासायनिक अपरदन यानी जो केमिकल इरोजन है, केमिकल इरोजन का कार्य सामान्य रूप से घोलीकरण द्वारा होता है, यानी वाटर के साथ जो पार्टिकल्स घुल जाते हैं वो रासायनिक अपरदन के रूप में आता है। और ये जो यांत्रिक अपरदन आता है, जिसे कह लीजिए वो उसके अंतर्गत कई प्रकार से अपरदन होता है, जैसे अपघर्षण की क्रिया जिसे हम कहते हैं कोरेजन और एब्रेशन, जलगति क्रिया, हाइड्रोलिक एक्शन और सन्निघर्षण यानी एट्रिशन द्वारा जो एक्टिविटीज़ होती हैं उनसे यांत्रिक अपरदन होता है। या फिर यांत्रिक अपरदन के रूप जो हैं वो ये हैं अपघर्षण जिसे हम कहते हैं कोरेजन और एब्रेशन, जलगति क्रिया, हाइड्रोलिक एक्शन और सन्निघर्षण एट्रिशन। अब ये इन नदियों के इस अपरदन में रासायनिक अपरदन और जो यांत्रिक अपरदन है उसमें यांत्रिक अपरदन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यांत्रिक अपरदन से काफ़ी जो नदियों द्वारा काफ़ी अपरदन किया जाता है। अब सवाल ये उठता है कि ये जो यांत्रिक अपरदन के तीनों प्रकार हैं ये हैं क्या? तो सबसे पहले हम लेते हैं घोलीकरण या संक्षारण, जिसे हम कहते हैं सॉल्यूशन और कोरोजन। अब नदी के बहते हुए जल के संपर्क में आने वाली चट्टानों के जो घुलनशील पदार्थ हैं घुलकर शैल से अलग हो जाते हैं और जल के साथ मिल जाते हैं। ये जो क्रिया है ये क्या कहलाती है? सॉल्यूशन कह, कह लीजिए इसको, कोरोजन कह लीजिए, या हिंदी में आप घोलीकरण या संक्षारण कह लीजिए। ये कार्बोनेशन की क्रिया द्वारा चट्टान का अधिकांश घुलनशील तत्व उससे अलग होकर नदी में बहने लगता है।
भूमिगत जल द्वारा भी चट्टान के घुलनशील पदार्थ अलग हो जाते हैं और जल स्रोतों द्वारा ऊपर आकर सरिता में मिल जाते हैं। तो जब आपसे पूछा जाए व्हाट इज़ सॉल्यूशन और कोरोजन, या कह लीजिए घोलीकरण और संक्षारण क्या है, तो आप यही कहेंगे कि नदी के बहते हुए जल के संपर्क में आने वाले चट्टानों के घुलनशील पदार्थ घुलकर शैल से अलग हो जाते हैं तथा जल के साथ मिल जाते हैं और आग बह जाते हैं, उसे क्या कहेंगे? सॉल्यूशन या घोलीकरण की क्रिया। अब दूसरा जो है वो है अपघर्षण। अपघर्षण को हम कोरेजन और एब्रेशन भी कहते हैं। देखिए, नदी के साथ कंकड़ पत्थर आदि भी नदी के भार के रूप में चलते हैं, ये हमें पता है। जल बहेगा तो साथ में छोटे मोटे कंकड़ पत्थर वो भी जल अपने वेग के साथ उनको बहा कर ले जाएगा। इन पदार्थों के संपर्क में आने वाले चट्टानों के घर्षण तथा टूट-फूट की क्रिया को अपघर्षण की क्रिया कहते हैं। अपघर्षण की मात्रा तथा जो रूप है वो नदी बोझ के पदार्थों के गुणों पर आधारित होता है। इनमें विशेष रूप से बोल्डर, कंकड़, पत्थर के टुकड़े सर्वाधिक महत्वपूर्ण होते हैं। इन पदार्थों को ड्रिलिंग टूल्स का नाम भी दिया गया है, यानी ड्रिलिंग टूल्स को हिंदी में हम कहेंगे छेदन यंत्र का नाम भी दिया गया है, तो या ड्रिलिंग टूल्स कहते हैं, जो कि नदी की घाटी में लंबवत तथा क्षैतिज कटाव करते हैं। इस तरह की क्रिया को अपघर्षण कहा जाता है। तो अपघर्षण कोरेजन में क्या होता है, नदी अपने साथ जो कंकड़ पत्थर बहा कर लेके जाती है वेग के साथ में, तो वो जो कंकड़ पत्थर जो रास्ते में आती हुई चट्टानें हैं उनसे भी जा जा के टकराते हैं, और इस टकराने की क्रिया में वो जिस चट्टान से टकराते हैं उसका अपरदन होता है, और ये जो अपरदन है अपघर्षण से, रगड़ से जो अपरदन होता है, ये क्षैतिज भी होता है और ऊर्ध्वाधर भी होता है, वर्टिकल भी होता है। तो इस क्रिया को हम क्या कहेंगे, कंकड़ पत्थर के टकराने से नदियों के वेग के साथ जो कंकड़ पत्थर बहते हैं और रास्ते में जो चट्टान चट्टानें आती हैं उनसे टकराते हैं, तो इस क्रिया को अपघर्षण, कोरेजन और एब्रेशन कहा जाता है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि जब आपसे पूछा जाए व्हाट इज़ कोरेजन और एब्रेशन, अपघर्षण क्या है, तो आप ये कहेंगे नदी के साथ कंकड़ पत्थर आदि भी नदी के भार के रूप में चलते हैं। इन पदार्थों के संपर्क में आने वाले चट्टानों के घर्षण तथा टूट-फूट की क्रिया को अपघर्षण की क्रिया कह, कहते हैं। अपघर्षण की मात्रा तथा रूप नदी बोझ के पदार्थों के गुण पर आधारित होता है, है। इसमें बोल्डर, कंकर, पत्थर के टुकड़े सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं और इन पदार्थों को ड्रिलिंग टूल्स कहते हैं, जो कि नदी की घाटी में लंबवत तथा क्षैतिज कटाव करते हैं। और ये जो संपूर्ण क्रिया है उसे हम क्या कहेंगे, कोरेशन और एब्रेशन, या आप कह लीजिए अपघर्षण। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब आता है सन्निघर्षण, जिसे हम कहेंगे एट्रिशन। देखिए, ये जो ऊपर बताया गया है एब्रेशन का जो रूप है, अपघर्षण का जो रूप है, उसका इससे ही मिलता जुलता ये एट्रिशन का रूप है। नदी के साथ कंकड़ पत्थर आदि नदी के अवसाद भार के रूप में चलते हैं, हमें सब पता है, यानी अपने साथ नदी बहा कर लेके जाती है। इनका कार्य दो रूपों से होता है। पहले रूप में तो ये नदी की घाटी के किनारे तथा तली का घर्षण करते हैं, यानी वहाँ एट्रिशन करते हैं। इसका ऊपर हम डिस्कस कर चुके हैं उसमें। दूसरा जो रूप है, दूसरे रूप में ये टुकड़े आपस में भी टक्कर खाते हैं, जिनमें उनमें टूट फूट होती रहती है। इस तरह टुकड़े की आपस में रगड़ और घर्षण द्वारा टूटने की क्रिया को क्या कहा जाता है? एट्रिशन या कह लीजिए सन्निघर्षण कहते हैं। इस एक्टिविटी के द्वारा टुकड़े टूटकर छोटे तथा महीन होते रहते हैं। मुख्य रूप से टुकड़ों का आकार गोल होता है। सन्निघर्षण द्वारा कंकड़ अत्यधिक महीन तथा बारीक हो जाते हैं, जिनका परिवहन आसानी से हो जाता है। देखिए, सन्निघर्षण, एट्रिशन और एब्रेशन जो है एक दूसरे से रिलेटेड है। पहले नदी के वेग वेग के साथ में जो टुकड़े कंकड़ पत्थर बहते हैं, वो जिन नदी के रास्ते में आने वाली चट्टानें हैं उनसे टकराते हैं, उनसे घर्षण होता है और वो चट्टानों के टुकड़े भी उनके साथ घिसते चले जाते हैं। और जब एट्रिशन की बात आती है तो देखिए जो छोटे-छोटे टुकड़े हैं नदी अपने जल के साथ बहाती है, वे भी पानी के वेग के साथ आपस में टकराते हैं और आपस में टकराने से वो भी पुनः उनमें और ज़्यादा टूट-फूट होती है और वो बारीक और महीन होते हुए चले जाते हैं। ये उन कंकड़ पत्थरों के आपस में टकराने की और बारीक और महीन होने की जो क्रिया है उसे हम कहेंगे एट्रिशन या सन्निघर्षण। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा। अगला जो एक्टिविटी है इरोजन की वो है जलगति क्रिया, जिसे हम कहते हैं हाइड्रोलिक एक्शन। अब जलगति क्रिया या हाइड्रोलिक एक्शन क्या है? तो देखिए, इस क्रिया द्वारा अपरदन में केवल जल का ही सहयोग होता है, अन्य साधनों का नहीं। यानी अपरदन में केवल और केवल वाटर इन्वॉल्व है, बाकी जो दूसरे वाटर में जो साधन है वो इन्वॉल्व नहीं है, कोई कंकर पत्थर इन्वॉल्व नहीं है, केवल जल की जो एक्टिविटी है वो इन्वॉल्व है। बिना कंकड़ पत्थर आदि की सहायता से तथा बिना रासायनिक क्रिया से के जल यांत्रिक ढंग से मार्ग में ढंग से मार्ग में पड़ने वाली चट्टानों के कणों को धक धक्का धक्के मारता हुआ ढीला तथा कमज़ोर बनाकर तथा उन्हें चट्टानों से अलग करके अपने साथ बहा ले जाता है। इस क्रिया में जल का वेग बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो हाइड्रोलिक एक्शन बेसिकली वाटर अपने फोर्स से, जल अपने ही वेग से, अपने ही अपने ही फोर्स से जब चट्टानों के कणों को टक ढीला करता जाता है और बाद में धीरे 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 अपने साथ बहा कर लिया ले जाता है, उसे कहते हैं हाइड्रोलिक एक्शन या जल गति क्रिया। यानी जितनी तेज़ गति होगी जल की उतना ज़्यादा जल में ताकत होगी, और जब ये तेज़ गति का जल चट्टानों से टकराएगा तो धीरे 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 उनके कणों को लूज़ करता जाएगा और साथ में लूज़ कर, करने के साथ साथ वो अपने साथ उन कणों को बहा कर ले जाएगा। तो ये जो एक्टिविटी है, ये जो क्रिया है, ये जलगति क्रिया यानी हाइड्रोलिक एक्शन कहलाती है। तो ये क्लियर हो गया जो नदी के जल, बहते हुए जल के जो इरोजन के प्रकार हैं, अपरदन के प्रकार हैं, इसके बारे में आपको ये समझ में आ गया होगा। अब हम आगे चलते हैं। एक टर्म है बेस लेवल, आधार तल। देखिए ये जानना भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अब ये आधार तल का जो कंसेप्ट है वो क्या है, इसको हम जानते हैं। देखिए हर नदी में लंबवत अपरदन की एक अंतिम सीमा होती है, यानी वर्टिकल इरोजन की एक अंतिम सीमा होती है, जिसके बाद पुनः अपरदन संभव नहीं हो सकता। और ये जो लंबवत अपरदन की अंतिम सीमा है, ये इस सीमा को नदी का आधार तल या निम्नतर जो स्तर है वो कहते हैं, यानी बेस लेवल कहते हैं उसको, आधार तल कहते हैं कि इसके बाद इरोजन नहीं हो सकता। आधार तल वास्तव में नदी के लंबवत अपरदन की अंतिम सीमा है और इस आधार तल का कंसेप्ट प्रोफेसर जो एक विद्वान थे पोवेल, पोवेल ने दिया था नाइनटीन एटीन सेवेंटी फाइव में। और पोवेल ने अपनी इस आधार तल की या कह लीजिए संकल्पना का प्रतिपादन किया। पोवेल के अनुसार सागर तल मुख्य आधार तल को प्रदर्शित करता है, जो यानी जो समुद्रों का जो लेवल है, ओशंस का जो लेवल है, वो तो कहलाता है ग्रैंड बेस लेवल, मुख्य आधार तल को प्रदर्शित करता है, जिसके नीचे शुष्क स्थलखंड का अपरदन नहीं हो सकता। लेकिन अस्थायी तथा स्थायी उद्देश्यों के लिए अपरदन के और भी आधार तल हो सकते हैं जो कि प्रमुख नदी के तल के बराबर होते हैं। आधार तल वास्तव में देखा जाए तो एक काल्पनिक सतह है जो कि एक मेन जो नदी है उसके निचले भाग की ओर धीरे-धीरे झुकता जाता है। तो बेस लेवल का जो कंसेप्ट है वो आपको समझ में आ गया। आधार तल, आधार तल नदी के लंबवत अपरदन की लास्ट सीमा है, अंतिम सीमा है, जिसके बाद अब नदी का अपरदन नहीं हो पाता। ये तो कहता है लोकल, ये तो कहलाता है लोकल बेस लेवल। और ये जो बेस लेवल का कंसेप्ट है, आधार तल का कंसेप्ट है, पोवेल द्वारा प्रतिपादित किया गया था 1875 में। उन्होंने इसके अलावा एक ग्रैंड बेस लेवल भी माना जो कि सागरों का तल, तल है, तल ओशंस का जो लेवल है, बेस लेवल है, वो उनका ये कहना है कि ओशंस का जो बेस लेवल है वो ग्रैंड बेस लेवल है और ये माना जाता है कि उस बेस लेवल के नीचे हमको किसी भी प्रकार के अपरदन की एक्टिविटी नहीं होती।
अब ये जो बेस लेवल है ये तीन तरह से उन्होंने कहा था, इस कंसेप्ट को दिया था। पहला तो है सामान्य या चरम या स्थायी आधार तल, जिसे हम कह सकते हैं जनरल और अल्टीमेट और परमानेंट बेस लेवल। देखिए, अधिकांश नदियाँ प्रायः सागर में जाकर गिरती हैं, इसलिए सागर तल जल अपरदन की अंतिम सीमा निर्धारित करता है। इसका मतलब ये है कि सागर तल के बराबर धरातल के नीचे एक सीधी रेखा में से कदापि नहीं होता है। आधार तल एक निष्कोण वक्र है, स्मूथ कर्व के है और स्मूथ कर्व के रूप में ही होता है ये, जिसका ढाल नदी के ऊपरी भाग की ओर अवतल होता है। तो ये तो हो गया परमानेंट बेस लेवल जो कि सागर तल से या ओशंस के तल से निर्धारित होता है। एक होता है टेम्परेरी, फिर जो अगला बेस लेवल है वो है अस्थायी आधार तल यानी टेम्परेरी बेस लेवल। देखिए, अस्थायी आधार तल नदी के मार्ग में कई कारणों द्वारा होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, यदि कोई नदी का जल एक झील में गिरता है और फिर झील का जल एक निकास के रूप में एक नदी का रूप धारण करता है, तो झील का तल उस ऊपरी नदियों के लिए आधार तल का कार्य करता है। यानी जो नदियाँ ऊपर से आकर उस झील में गिर रही हैं तो वो जो झील का जो तल है वो उन नदियों के लिए आधार तल का कार्य करता है। यानी ऊपरी नदियों के निम्न कटाव की जो अंतिम सीमा है वो झील का तल है और ये कहलाता है टेम्परेरी बेस लेवल। लेकिन ये टेम्परेरी इसलिए है क्योंकि कुछ समय बाद जब नदियाँ झील को या या तो भरकर अपने निम्न कटाव द्वारा बहा ले जाती हैं तो झील का आधार तल के रूप में नियंत्रण समाप्त हो जाता है, इसलिए इसे हमने कहा है टेम्परेरी बेस लेवल। तीसरा जो बेस लेवल है वो है स्थानीय आधार तल, लोकल बेस लेवल। देखिए, यदि कोई नदी निम्न कटाव द्वारा अपने आधार तल को प्राप्त करके क्रमबद्ध हो गई है, ग्रेडेड हो गई है, तो उस नदी का या उस सरिता का आधार तल पास के जो स्थलखंड हैं उनके निम्न कटाव की अंतिम सीमा को निर्धारित करता है और ये जो निर्धारित करता है ये आपका लोकल बेस लेवल होता है। तो ये जो बेस लेवल का जो कंसेप्ट है ये आपको क्लियर हो गया होगा कि लंबवत अपरदन की अंतिम सीमा बेसिकली कहलाती है बेस लेवल आधार तल। आधार तल सामान्य या और या अथवा स्थायी आधार तल हो सकता है, अस्थायी आधार तल भी हो सकता है और स्थानीय आधार तल भी हो सकता है। सामान्य और स्थायी आधार तल सागरों और महासागरों का जो आधार तल है उसको लेते हैं, वो परमानेंट बेस लेवल होता है। और अस्थायी टेम्परेरी जो आधार तल है वो नदी के आसपास की जो क्षेत्र हैं, जो झीलों में आकर जो नदियाँ गिरती हैं, उन झीलों के आधार तल को हम टेम्परेरी बेस लेवल मान सकते हैं। और लोकल बेस लेवल भी होता है जो किसी एक नदी का जो क्रमबद्ध आधार तल होता है उसको हम लेते हैं। तो बेस लेवल का कंसेप्ट आपको आ गया होगा। अब हम बात करते हैं नदियों के अपरदन द्वारा जो उत्पन्न स्थलाकृतियाँ हैं वो कौन-कौन सी हैं, उनके बारे में जानते हैं। देखिए, नदी घाटी का जब विकास होता है उसमें जो उनसे नदी घाटी के विकास के जो समय जो उत्पन्न स्थलाकृतियाँ हैं उनमें सबसे पहले तो आता है वी आकार की घाटी। ठीक है, वी आकार की घाटी के बाद वी आकार की घाटी में भी देखिए दो प्रकार हैं, एक तो गॉर्ज और दूसरा कहलाता है कैनियन। उसके बाद जलप्रपात हैं, जलप्रपात आते हैं, ये भी जलप्रपात वी आकार की घाटी में गॉर्ज और कैनियन आते हैं। उसके बाद जलप्रपात जो हैं वो भी अपरदन की स्थलाकृति से हैं। उसके बाद जलगर्तिका जिसे हम पॉट होल्स कहते हैं वो भी अपरदनात्मक स्थलाकृति के अंतर्गत आते हैं। फिर नेक्स्ट जो चौथी स्थलाकृति है अपरदनात्मक नदियों की स्थलाकृति वो है संरचनात्मक सोपान, जिसे हम इंग्लिश में कहेंगे स्ट्रक्चरल बेंचेस। उसके बाद नदी वेदिकाएँ जो आती हैं, रिवर टेरेसेस आते हैं। उसके बाद नदी विसर्प आते हैं, नदी विसर्प को हम कहते हैं मियंडर्स। उसके बाद क्वेस्टा और शुकर कैट हॉगबैक्स आते हैं और उसके बाद पेनीप्लेन्स आते हैं। तो ये सारी की सारी नदियों द्वारा उत्पन्न स्थलाकृतियाँ हैं। मैं एक बार फिर रिपीट करूँगी, नदियों के अपरदन द्वारा उत्पन्न स्थलारूपों में वी आकार की घाटी, गॉर्ज, कैनियन, जलप्रपात, जलगर्तिका, संरचनात्मक सोपान, नदी वेदिका, नदी विसर्प और जो पेनी प्लेन वाला हॉगबैक्स और पेनी प्लेन वाला जो हिस्सा है वो सारी की सारी इसके अंतर्गत आती हैं। इंग्लिश में हम वी शेप्ड वैलीज कह सकते हैं, gorge, canyon, waterfalls, pot holes, structural benches, river terraces, meanders, hogback, peneplains, ये सारी की सारी आप इसके अंतर्गत आती हैं। अब सबसे पहले हम लेते हैं वी आकार की घाटी को। देखिए, सबसे पहले नदी तली को काट कर उसे गहरा करती है। जब हम फर्स्ट स्टेज जो होती है वो कि नदी जब अपने पूरे वेग के साथ बहती है इनिशियल स्टेज के अंतर्गत, तो वो अपनी तली को काट कर गहरा करती है, जिस कारण नदी घाटी की गहराई सदा बढ़ती रहती है और घाटी का आकार इंग्लिश भाषा का जो वी शब्द अक्षर है उसके समान हो जाता है। तो फर्स्ट स्टेज जब इरोजन की होती है तो वो है वी आकार की घाटी। अब ये जो वी आकार की घाटी यहाँ जो है उन्हें दो वर्ग में विभाजित किया गया है। पहला है गॉर्ज।
गॉर्ज, ठीक है, गॉर्ज और दूसरा है कैनियन। देखिए, गॉर्ज तथा कैनियन दोनों ही वी आकार की घाटियों के रूप में होते हैं, जिनके किनारे की दीवार बहुत अत्यंत खड़े ढाल वाली होती है तथा चौड़ाई की अपेक्षा गहराई जो है वो बहुत कम होती है, गहराई बहुत ज़्यादा होती है, सॉरी। और गॉर्ज तथा कैनियन में इस प्रकार अंतर स्थापित करना एक तरह से कठिन होता है, लेकिन सामान्य रूप से बहुत गहरी तथा संकरी घाटी को गॉर्ज कहा जाता है। तो जब हम बात करते हैं वी आकार की घाटी के बारे में, तो सबसे पहले आप ये बताना पड़ेगा ये नदी के इनिशियल इरोजनल स्टेज की है। सबसे पहले नदी क्या करती है, अपनी तली को काट कर अंग्रेजी भाषा के वी अक्षर का निर्माण करती है और फिर धीरे धीरे वो और उस वी अक्षर को गहरा करती जाती है, तो गॉर्ज और कैनियन का रूप ले लेते हैं ये वाली जो घाटियाँ हैं। और गॉर्ज बेसिकली क्या है, सामान्य रूप से बहुत गहरी और संकरी घाटी को गॉर्ज कहा जाता है। उसके बाद कैनियन की हम बात करें तो देखिए कैनियन, कैनियन जो है वो, वो गॉर्ज का विस्तृत रूप है। आ, ये जो आकार इस, इसका जो कैनियन का आकार में विशाल परंतु अपेक्षाकृत अधिक संकरा होता है। घाटी के दोनों किनारों की दीवारें जो हैं वो खड़े ढाल वाली होती हैं तथा नदी तल से बहुत अधिक ऊंची हो जाती हैं। जब कठोर और संगठित चट्टानों से होकर नदी अपनी घाटी को अत्यधिक गहरा करके खड़े ढाल वाली बनाती है, तब तथा जब अपक्षय और सामूहिक स्थानांतरण से ये खड़ी दीवारें प्रभावित नहीं हो पाती हैं और और ज़्यादा गहरी होती चली जाती हैं। तो कैनियन बेसिकली अगर हम कहें वी आकार की घाटी फिर धीरे धीरे गहरा और अगर हो जाती है। वी आकार की घाटी दो रूप में विभाजित होती है। इनिशियली बनता है गॉर्ज और फिर कैनियन। गॉर्ज गहरा संकड़ी खड़ी दीवारों वाली घाटी होती है और इस गॉर्ज का ही जो विस्तृत रूप है वो कैनियन कहलाता है। तो इसके बाद जो दूसरी स्थलाकृति है वो है जलप्रपात की, वाटरफॉल्स और जिसे हम कहते हैं रैपिड्स उनकी। अब ये जलप्रपात क्या होते हैं, वाटरफॉल्स और रैपिड्स क्या हैं, इनके बारे में हम जानते हैं। देखिए, जब किसी स्थान पर नदियों का जल ऊंचाई से खड़े ढाल के से गिरता है, बहुत अत्यधिक वेग से नीचे की ओर गिरता है, तो उसे हम क्या कहेंगे, जलप्रपात कहेंगे। मैं दोबारा रिपीट करूंगी, जब किसी स्थान पर नदियों का जल ऊंचाई से खड़े ढाल से अत्यधिक वेग से नीचे गिरता है तो उसे हम कहते हैं जलप्रपात कहते हैं। इस तरह की स्थिति उस समय आती है जब नदी के मार्ग में कठोर तथा मुलायम चट्टानों की परतें या तो क्षैतिज अवस्था में हमें मिलती हैं या लंबवत अवस्था में मिलती हैं। नदी का जल मुलायम चट्टानों को तो काट डालता है, लेकिन कठोर प्रतिरोधी चट्टानों को नहीं काट पाता है। इसका जो रिजल्ट है वो ये है कि जल उसके ऊपरी भाग से नीचे की ओर गिरने लगता है। प्रपात तथा क्षिप्रिका, में अंतर जो है, जब हम, ये तो जलप्रपात की बात है, तो और ये जलप्रपात और शिप्रिका, जिसे हम रैपिड कहते हैं शिप्रिका को, उसमें अंतर भी बहुत सामान्य होता है। वास्तव में नदी के जिस भाग में जलधारा का प्रवाह साधारण वेग से अधिक होता है तो उसे प्रपाती या शिप्रिका कहते हैं। जब यानी नदी के जिस भाग में जलधारा का प्रवाह सा, का साधारण वेग से अधिक वेग होता है तो उसे हम शिप्रिका कहते हैं। वाटरफॉल यानी प्रपात में ऊंचाई अधिक होती है तथा जो ढाल है प्रपात का वो खड़ा रहता है, जबकि शिप्रिका की ऊंचाई प्रपात की अपेक्षा कम होती है, ढाल सामान्य होता है। तो ये अंतर है। शिप्रिका की स्थिति प्रायः प्रपात के नीचे या ऊपर हुआ करती है, लेकिन यह आवश्यक नहीं है कि प्रपात के साथ शिप्रिका भी होगी, ये दोनों स्वतंत्र भी हो सकते हैं। तो ये कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा वाटरफॉल का। देखिए, जब किसी स्थान पर नदियों का जल ऊंचाई से खड़े ढाल के ऊपर अत्यधिक वेग से गिरता है तो उसे हम कहते हैं जलप्रपात। नदी और अगर हम बात करते हैं शिप्रिका की, तो देखिए जिस भाग में जलधारा का प्रवाह, नदी के प्रवाह क्षेत्र में जिस भाग में जलधारा का प्रवाह साधारण वेग से अधिक हो, अर्थात जब जल ऊँचे ढाल से गिरता हो, तो उसे हम क्या कहेंगे, शिप्रिका कहते हैं। तो बहुत माइन्यूट सा अंतर है वाटरफॉल और रैपिड में, लेकिन ये अंतर आपको ध्यान रखना है वाटरफॉल और रैपिड का जो अंतर है। तो वाटरफॉल का एक मैप हम देख सकते हैं कि नदी का जल जो है, नदी अपने मार्ग से आ रही है और एकदम से अचानक कोई चट्टानों में नीचे आके गिर जाती है, तो ये जो गिरने वाली स्थिति है उसे हम कहेंगे वाटरफॉल्स। ये देखिए यहाँ पर नदी का जल, ये हार्ड चट्टानें हैं और हार्ड रॉक से नीचे बड़ी वेग से गिर रहा है, तो ये जो है ये स्थिति किसकी स्थिति है, वाटरफॉल की स्थिति है। तो ये मैप में आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम बात करते हैं जल गर्तिका की, यानी जैसे हम कहेंगे पॉट होल की। देखिए ये भी बहुत एक इंपॉर्टेंट फीचर है, पॉट होल इरोजनल फीचर है। देखिए नदी की तली में जब जल भंवर के साथ छोटे-छोटे पत्थर के टुकड़े तेज़ी से चक्कर लगाते हुए छोटे-छोटे गर्तों का निर्माण करते हैं। इस तरह के टुकड़ों को छेदक या घर्षण यंत्र यानी ग्राइंडिंग टूल्स भी कहते हैं। इस तरह ये जो एक तरह से मशीन की तरह काम करते हैं ये, जिस तरह से ये जो ग्राइंडिंग मशीन होती है वो तेज़ी से घूमकर लकड़ी में छेद करती है, तो उसी प्रकार से ये जल के भंवर के अंतर्गत जो कंकड़ पत्थर होते हैं वो गोल गोल घूमते हैं तो नदी का जो सतह है उसमें ये छेद करते जाते हैं। और लंबे समय तक जब ये क्रिया होती है तो धीरे धीरे इन छेदों का आकार बढ़ जाता है और ये क्या कहलाते हैं? पॉट होल्स कहलाते हैं। मैं फिर आपको समझाना चाहूँगी पॉट होल्स का। देखिए, नदी की तल में जो एडिस होती हैं यानी जल भंवर होते हैं, गोल गोल जो जल चक्कर मार करता है जिसे हम कह सकते हैं, और वो अपने साथ जो कंकड़ पत्थर के टुकड़े बहाता है, गोल गोल घुमाता है, चक्कर लगाता है, तो वो जो कंकड़ पत्थर के जो टुकड़े हैं आस जो तल की जो नदी तल में जो चट्टानें हैं उनमें जब घूमते हैं तो वो उन चट्टानों को का अपरदन करते जाते हैं। और क्योंकि वो गोल गोल घूमते हैं तो उनका अपरदन भी एक ड्रिलिंग मशीन की तरह ही होता है। जैसे एक ड्रिलिंग मशीन अपने लकड़ी में या पत्थर में छेद करती है, उसी प्रकार से वो भी उस चट्टान के अंतर्गत छेद करते जाते हैं। और जैसे जैसे ये जो एक्टिविटी कंटिन्यूस चलती जाती है तो ये जो छेद हैं, होल्स हैं, इन्हें ये इनका जो आकार है वो भी बढ़ता जाता है। ये जो बढ़े हुए छेद जो आकार हैं इन्हें हम क्या कहते हैं? पॉट होल्स कहते हैं। अगला जो एक्टिविटी है वो है संरचनात्मक सोपान की यानी स्ट्रक्चरल बेंचेस की। देखिए, नदी के मार्ग में कभी-कभी कठोर तथा मुलायम चट्टानों की परतें क्रम से एक दूसरे के बाद क्षैतिज अवस्था में मिलती हैं। इस परिस्थिति में नदी द्वारा विशेषक अपरदन यानी डिफरेंशियल इरोजन द्वारा कठोर तथा मुलायम चट्टानों का कटाव जो है विभिन्न दर से होता है। कठोर चट्टानों की अपेक्षा कोमल चट्टानें बहुत जल्दी कट जाती हैं और कठोर एवं प्रतिरोधी चट्टानें बाहर की ओर निकली रहती हैं। इस तरह का ये जो विशेषक अपरदन जिसे हम डिफरेंशियल इरोजन भी कहते हैं, तो इस डिफरेंशियल इरोजन द्वारा सोपानाकार सीढ़ियों का नदी घाटी के दोनों तरफ निर्माण होता है। और जैसे कि हम इस मैप में देख सकते हैं हम, और इन्हें सोपान कहा जाता है, लेकिन इन सोपानों को नदी वेदिकाओं से अलग करने के लिए संरचनात्मक सोपान की संज्ञा दी गई है, क्योंकि इनके बनने में एकमात्र चट्टान की कठोर कठोरता और कोमलता का हाथ रहता है, जबकि नदी वेदिकाएँ चट्टानों की कठोर या कोमलता से संबंधित नहीं होती हैं। तो स्ट्रक्चरल बेंचेस क्या होती हैं? बेसिकली नदी के मार्ग में हमें आसपास साइडों में कभी कठोर चट्टानें मिलती हैं, कभी अपनी मुलायम चट्टानें मिलती हैं। तो देखिए, सॉफ्ट रॉक्स जो होती हैं, मुलायम चट्टानें जो होती हैं, पानी के वेग के साथ और जो दूसरी जो उसके अंतर्गत जो रिवर का लोड होता है वो उससे बहुत जल्दी इरोड हो जाती हैं। लेकिन उनके साथ लगी हुई जो कठोर चट्टानें हैं, हार्ड रॉक्स हैं, उनका इरोजन नहीं हो पाता। तो ऐसे केस में दोनों नदी के दोनों पानी के बहाव के जो दोनों तरफ जो हार्ड रॉक्स हैं वो वैसे की वैसी उभरी रह जाती हैं और सॉफ्ट रॉक्स जो हैं वो कट जाती हैं। और रफली एक स्ट्रक्चर को हम देखें तो एक सीढ़ीदार स्ट्रक्चर का वो रूप ले लेता है और एक तरह से टेरेस का फॉर्म ले लेता है। ये जो स्ट्रक्चर है सीढ़ीदार स्ट्रक्चर, कठोर और मुलायम चट्टानों के अप, अपरदन से बना हुआ वो संरचनात्मक सोपान कहलाता है, स्ट्रक्चरल बेंचेस कहलाता है। देखिए रिवर टेरेस और स्ट्रक्चरल बेंचेस दोनों आ, देखने में काफ़ी कुछ हमें समान लगेंगे, लेकिन दोनों में बेसिक डिफरेंस ये है कि जो स्ट्रक्चरल बेंचेस बेंचेस हैं, संरचनात्मक सोपान हैं, उनमें वो कठोर और जो कोमल चट्टानों का उनके बनने में कठोर और कोमल चट्टानों का हाथ रहता है, जबकि नदी वेदिकाओं में चट्टानों की कोमलता और कठोरता से कोई संबंध नहीं है। अब हम बात रिवर टेरेसेस का भी है। अब अगला जो है वो है रिवर मिएंडर्स यानी नदी विसर्प। ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है। देखिए जब नदी की एक अपनी प्रौढ़ अवस्था में पहुँच जाती है तो प्रौढ़ अवस्था में वो कब पहुँचती है? जब वो मैदानी भाग में आ जाती है, क्योंकि उस टाइम उसका नदी के जल का वेग भी कम हो जाता है और साथ में जो उसकी जो मटेरियल नदी अपने साथ बहा कर लाती है उनकी ट्रांसपोर्टेशन कैपेसिटी भी वो नदी के जल की ट्रांसपोर्टेशन कैपेसिटी भी काफ़ी कम हो जाती है। तो प्रौढ़ नदी जब मैदानी भाग में प्रवेश करती है तो सबसे, क्योंकि उसका पावर वेग कम हो जाता है तो कटाव भी बहुत कम करती है और निम्न कटाव की अपेक्षा वो क्षैतिज अपरदन में अधिक सक्रिय होती है, यानी वो गहराई वाला कटाव नहीं कर पाती है, बल्कि जो हॉरिजॉन्टल अपरदन है उसमें वो सक्रिय रहती है, जिसके कारण नदी अपनी घाटी को गहरा करने के बजाय चौड़ा करने लगती है। इस अवस्था में नदी का मार्ग न तो समतल होता है और न एक समान चट्टानों का ही बना होता है, इसलिए नदियाँ सीधे मार्ग से न प्रवाहित होकर बल खाती हुई टेढ़े मेढ़े रास्तों से होकर चलती हैं। इस कारण नदी के मार्ग में छोटे बड़े मोड़ बन जाते हैं और इन मोड़ों को ही नदी विसर्प कहते हैं। यानी नदी विसर्प का हम आपको ये, ये जो एग्जाम्पल है, देखिए जब नदी एक स्लोप एरिया से बहती है, स्टीप स्लोप से बहती है, तो उसका वेग तेज़ होता है और वो कटाव भी अधिक करती है, साथ ही साथ वो जो अपने उस वो अपने साथ बहाकर कंकड़ पत्थर जो बहाकर लाई लाती है उनकी ट्रांसपोर्टेशन कैपेसिटी भी उसमें ज़्यादा होती है। लेकिन जब अपनी लास्ट स्टेज में नदी मैदान भाग में मैदानी भाग में पहुंचती है तो उस समय क्या होता है, नदी के जल का वेग कम हो जाता है, तो उसकी जो वर्टिकल अपरजन करने की क्षमता है वो कम हो जाती है। और क्योंकि कम वेग के कारण जो मटीरियल्स वो अपने साथ बहा कर लाई है, अवसाद अपने साथ बहा कर लाई है, उनका ट्रांसपोर्टेशन भी वो नहीं कर पाती है। और नदी का जो जल है वो धीरे धीरे अपना जो बेसिन है उसको चौड़ा करने में, उसको ब्रॉड करता रहता है, ब्रॉड इरोजन ज़्यादा करता है वो बनस्पर की वर्टिकल इरोजन के। और ऐसे केस में जब कुछ जगह पे वो मटेरियल्स जमा भी हो जाते हैं क्योंकि पानी की ट्रांसपोर्टेशन कैपेसिटी कम हो जाती है और धीरे धीरे वो मटेरियल्स जमा होने का कारण जो है वो पानी का जल है वो एक जगह मटेरियल जमा हो गए तो पानी का जल वहाँ से टर्न होकर दूसरा टर्न ले लेता है, तो ऐसे एक सर्पाकार आकार जो है वो नदी का बन जाता है। अब देखिए यहाँ पर डिपोजिशनल एक्टिविटी हो गई, नदी ने अपने जल को यहाँ बहा दिया, ठीक है, यहाँ जमा कर दिया, फिर यहाँ उसका जमा हो गया, तो पानी क्या है कि फिर पानी अपना रूट चेंज कर लेता है, वो ऐसे बहने लग जाएगा उस मटेरियल के साइड से। और इसी हिसाब से यहाँ पे भी हम देखें नदी बह रही है, यहाँ मटेरियल जमा करते हैं, नदी ने और टर्न ले दिया, फिर यहाँ मटेरियल जमा हो गया तो इस तरफ टर्न ले गया, तो एक सर्पाकार रूप वो नदी का जल ले लेता है। अब ये जो नदी विसर्प हैं ये भी कई प्रकार के हो सकते हैं, जैसे कि सामान्य विसर्प, फिर अंतः कर कर्तित विसर्प, विसर्प जिसे हम कहते हैं इंसाइज्ड मेंडर्स, और उसके बाद अगर हम कहें तो मिसफिट या अनफिट मेंडर्स, बेमेल मेंडर्स भी होते हैं। तो सामान्य विसर्प की जब हम बात करें तो देखिए जब नदी अपने प्रथम अपरदन चक्र के समय विसर्प का निर्माण करती है तो उसे सामान्य विसर्प कहा जाता है, जिसका निर्माण मुख्य रूप से नदी के क्षैतिज अपरदन द्वारा होता है। सामान्य विसर्प के निर्माण के लिए कुछ आवश्यक दशाएं होती हैं जिनके सुलभ होने पर ही विसर्प का निर्माण होता है। यदि कोई नदी अपने बोझ से अत्यधिक भारित हो जाती है, यानी उसमें बहुत ज़्यादा मट्टी अवसादों का लोड बढ़ जाता है, तो उसके लोड के परिवहन की शक्ति में जो उसकी जो शक्ति है, सारी नदी के भारित जल की शक्ति है, वो उस जो उसके अंतर्गत अवसादों का लोड है उसके परिवहन में ही खर्च हो जाती है तथा केवल निक्षेप का ये कार्य होने लगता है। और इस स्थिति में ये जो निक्षेपण का कार्य, जमाव का कार्य होता है, उस स्थिति में विसर्प का निर्माण होता है। उसके बाद आता है अधः कर्तित विसर्प, जिसे हम कहते हैं इंसाइज्ड मेंडर्स। देखिए इंसाइज्ड मेंडर्स निश्चय ही नदी के नवोन्मेष के परिचायक हैं तथा इनका निर्माण नदी के निम्न कटाव द्वारा निर्मित सामान्य विसर्प में नदी नवोन्मेष के कारण होता है। जब नदी का फर्स्ट साइकिल होता है उस समय क्षैतिज अपरदन द्वारा निर्मित सामान्य विसर्प में निम्न कटाव द्वारा गहरे और संकड़े विसर्प का निर्माण होता है। तो ये जो गहरे और संकड़े विसर्प होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, इंसाइज्ड सॉरी इंसाइज्ड मेंडर्स कहा जाता है। अब ये हम एक देख सकते हैं ऑक्सबो लेक भी हम देख सकते हैं, ऑक्सबो लेक किस प्रकार की होती है।
उसके बाद है बेमेल, मिसफिट और अनफिट मेंडर्स। देखिए, एक विस्तृत नदी अपने प्रौढ़ावस्था में विस्तृत बाढ़ के मैदान का निर्माण करती है, जिसमें उसके विसर्प भी अत्यधिक विस्तृत होते हैं। इस किसी कारणवश जब नदी में जल का आयतन कम हो जाता है और नदी संकड़ी हो जाती है तो उसके द्वारा निर्मित विसर्प पहले की अपेक्षा कम चौड़े हो जाते हैं। इस तरह नवीन विसर्प के वक्र की अर्धव्यास पहले विसर्प के वक्र के अर्धव्यास से छोटी होती है। ऐसे विसर्प को बेमेल विसर्प कहा जाता है क्योंकि नवीन विसर्प अपनी प्रारंभिक विसर्प से पूर्णतया मेल नहीं खाता है। अब देखिए, एक कंसेप्ट आता है ऑक्सबो लेक का। ऑक्सबो लेक में क्या होता है, पहले नदी का ओरिजिनल ये विसर्प लेती है नदी, ओरिजिनल ये, ये होती है। अब कई बार क्या होता है, नदी अपना यहाँ पे जब पहले ओरिजिनल विसर्प है और यहाँ अपना रूट चेंज कर लेती है, यहाँ पे जब जमाव हो जाते हैं तो वापस वो नदी का जल इन जमावों को क्रॉस ना करके वापस ये दूसरा मार्ग अपना लेता है। तो ऐसे केस में एक अलग से जमाव युक्त जो एक चापनुमा झील, जिसे हम गोखुर झील कहते हैं, गोखुर झील का निर्माण इसमें होता है कि नदी पहले जिस विसर्प के रूप में बह रही थी, धीरे धीरे अगर वहाँ के फ्रंट में जमाव, अवसादों का जमाव हो जाता है तो फिर नदी पुनः उस अपना मार्ग परिवर्तित कर लेती है और वो जो एक झील का निर्माण होता है उसे हम कहते हैं गोखुर झील। अब लास्ट जो इसका निर्माण कार्य है वो है अवसा, जो अपरदन का स्थलाकृति है, अपरदनात्मक स्थलाकृति, वो है पेनीप्लेन। देखिए, पेनीप्लेन को संप्राय मैदान कहा जाता है। ये पेनीप्लेन या कह लीजिए संप्राय मैदान का निर्माण उस समय होता है जबकि नदी की अंतिम अवस्था में क्षैतिज अपरदन द्वारा सतह की असमानताएं दूर हो जाती हैं। इस समय क्षैतिज अपरदन तथा निक्षेप दोनों मिलकर संप्राय मैदान का निर्माण करते हैं। प्रतिरोधी शैलों के भाग अपरदन अवशेष के रूप में यहाँ वहाँ सामान्य सतह के ऊपर हमें दिखाई देते हैं। इन्हें मोनाडनॉक भी कहा जाता है। तो ये जो पेनीप्लेन जो है लास्ट स्टेज है नदी के इरोजन की। जब नदी प्लेन मैदान में आती है तो धीरे धीरे जो अपरदन करती है और अपने निक्षेपों का जमाव करती है तो छोटे छोटे पहाड़ियों के रूप, मोनाडनॉक के रूप में हमें उस नदी के मैदान में काफ़ी छोटी छोटी, बहुत छोटी पहाड़ियाँ दिखती हैं। उसे हम इसे ये पेनीप्लेन की कंडीशन है। इस पेनीप्लेन के अंदर संप्राय मैदान में ये जो छोटी छोटी हमें ऊपर उठने वाली, सामान्य सतह से ऊपर उठी हुई जो पहाड़ियाँ या छोटे उभार प्रति जो शैलें बच जाती हैं अपरदन से, वो जो शैलें उस संप्राय मैदान में दिखती हैं, उन ऊपर उठी शैलों को, मैदान में ऊपर उठी शैलों को जिनका अपरदन नहीं हुआ है उन्हें क्या कहा जाता है, मोनाडनॉक कहा जाता है। तो बच्चों, ये अपरदनात्मक स्थलाकृति आपको समझ आ गई होगी। वी शेप, वी आकार की घाटी, गॉर्ज, कैनियन, वाटरफॉल्स, Pot holes, river terraces, sorry जो स्ट्रक्चरल बेंचेस जिसे हम कहते हैं वो, और मिएंडर्स, और फिर जो लास्ट जो स्टेज है वो है पेनीप्लेन और मोनाडनॉक की स्टेज। अगला जो वीडियो होगा उसमें हम नदी के निक्षेपण कार्य के बारे में डिस्कस करेंगे।